वियोटे इससे विडियो में कुछ टिप्स एंड प्रिकाने वाली हूँ उसे देखने के लिए प्लीज वीडियो के एंड तक बने रहेगा और प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब ना भूलिए जिससे की आप अलग-अलग डिफरेंट तरीके की रेसीपीश देख पाएं चलिए बनाना शुरू करते हैं तो मैंने सबसे पहले लिया है बेशन और आटा आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पर यह दिखे आधा कप से उपर बेशन लिया है और मैंने आधा कटोरी के लगभग में आटा लिया है और यहाँ पर मैंने एक चम जालने तक का वेट करते हैं और इसके पाद में इसमें हम डालेंगे बेशन तो चलिए अब हम इसमें बेशन चालते हैं और इसे अच्छे से हिलाते हैं अच्छे से बेशन में ही मिक्स हो जाना चाहिए दिखें इस तरीके से मिक्स हो गया अच्छे से और कोशिश करिए कि ये थोड़ा सा बिखरा हुआ दिखें इसमें गुट्लिया नी पढ़नी चाहिए हलके हलके से गुट्लियों को हटाने की कोशिश करें इसको दबा कर ऐसे प्रेस करते हुए देखें इस तरीके से सिकना स्टार्ट हो गया है गुट्लिया इसमें कम पढ़ गई है देखें इसको कैसा बिखड़ने लगा है दिखाती हूं देखें इसे हलकालक सिकने लगा है इसको कम ही रखना है फ्लेम को बढ़ाना नहीं है देखें इतना रखना है इसे देखें जब इसमें गुट्लियां हतम हो जाए उसके बाद में इसमें जो यह मैंने आटा लिया है यह में डाल रहे हूं इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और इसमें थोड़ा सा घी डालने की जलुरत है तो हम इसमें थोड़ा सा घी डालूंगी दिखिए यह एक चमच गी मैं और डाल लें इस घी को इसमें अच्छे से मिक्स करना है कुछ लोग आटा और बेशन को एक साथ मिस्क करके भी इसे बुनते हैं लेकिन इसने यही प्रिक है कि आप पहले बेशन को हलका सा सेखिये और फिर उसके बाद में आटे को डालिया और फिर उसके बाद में इसे अच्छे से कम आच पर सेखिया है देखिया इसने इसे गुटलिया नहीं रहनी चाहिए अच्छे सेखिये इसे ऐसे सेखते रहे हैं और बिल्कुल कम आच पर रहने दीजिए और अब आप एक कप में चीनी ले लीजिए आप 200 ग्राम चीनी ले सकते हैं और इस तरीके का आपको कंटेनर ले लेना है और इसमें आप मैं वो चीनी डाल दे रहे हूँ अब इसमें हमें थोड़ा सा पानी डालना है पानी बहुत जादा नहीं डालना है पर ना इसे पकड़े में बहुत टाइम लगेगा देखे इतना वसकीं चीनी गिली हो जाए देखिए एक लिली हो गई है अब क्या इसको ओन करना है ओन हो गया है तो इसे मीडियूम फ्लेम पर रखता है देखिए ऐसा सिख गया है ब्राउन होने बगा है इसे थोड़ी देर और सिखिए हल्पना सा गोल्डें ब्राउन हो जाना चाहिए अब इसमें में ये डाल रही इलाइची पाउडर मैंने शुगर के साथ इलाइची को पीसा है आप चाहें तो रेडी में इलाइची पाउडर का यूज कर सकते हैं इसमें सुमेक्ट कर लेना है इससे ना सोन पापड़ी में खुश्बो बहुत ही अच्छी आती है देखिए ये हमारा ब्राउन हो गया है गोर्डन ब्राउन अब हम गैस को बंद कर देंगे और देखिए यहां पर हमारी जो चाशनी है वो उगल रही है इसे 30 से 40 मिनिट के लिए पकाना है ये ठिक हो जाना चाहिए एकदम तो चलिए जब तक ये बनता है तब तक हम इस बेसन को सिकेवे बेसन को थाल में निकाल कर देते हैं हमें बेसन को चानने के लिए ऐसी जादी की जरूरत पड़ेगी चलिए मैं इसकी मदद से सिकेवे बेसन को चान लेती हूँ इस थाली में पुटलिया तोड़कर बोड़ा सा बिखेड ले तक हम इसमें चाल लेना है इसको देखेए मैंने इसे चाल लिया है और यह ऐसा हो गया है आप इसे साइड में रख देते हैं और चासनी को देखते हैं तो देखेए माई चासनी गाड़ी होना शुरूरू हो गई है चलिए अब इसे चेक करते हैं मैंने यहां पर बॉल में पानी लिया है इसमें हम यह चासनी लाल कर देखेंगे इस है उम्हें नहीं होई है देखिあ में चास्नी यहां बहुत है इसे हम डाल कर देखAtेहें माने पाणी पाणी हिए यहीं क्यों नहीं डेखिए क्यों सोरी सी आप यहां हां रिल प हुए है इसमें एक टरिक है अगर आपको चासनी थोड़ी सी ऐसे गारी जासे जीजकी जादा दिखती है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी मिलाके और फिर से इस पानी में चेक कर सकते हैं. थोड़ा सा यी स्टिकी होना चाहिए, एक्दम हार्ड नहीं होना चाहिए. उस लैब पर हलका सा घी लगा लेना है और इसी एरिया में आपको चास्नी को डालना है तो चास्नी को हमें यहाँ पर डाल देना है और एकदम यह बहने लगे तक तो हमें हलकी हलकी से डालिये हलकी हलकी से देखिए चिपकरा इसको पलटना है और बचावा चास्नी को डाल देना है सारा चास्नी डाल देखिए और इसे हलकी हलकी से देखिए ऐसे पलटी है स्लैप पर डालें से यह फायता होगा कि यह जल्दी से ठंडा हो जाएगा देखिए इसे पलटते जाहिए देखिए इस तरीके से इसे निकाल लेना है यह थोड़ा गरम है इसे ऐसे करिए हमें इसे ऐसा करते जाना है देखिए अपना कलर चेंज कर रहा है ध्यान से करेगा गरम बहुत है बना लेना है और इसमें प्रेखिए है इसमें ध्यार रखना है कि वह गोला टूटना नहीं चाहिए बस इस गोले को ऐसे कटते चाहिए गोला टूटना नहीं चाहिए बिल्कुल भी वरना लक्षे बनेने अपना लेना हाट भी कट गया है नाई कि बताते हुए इसमें अच्छे से करनी पारें आपको इसे अच्छे से करना है और इसमें अच्छे से यह जो मिक्ष्टर इसको लपेड़ना भी देखिया ऐसे करते चाहिए अच्छे से लगाते जाहिए तो देखिए हमारे लच्छे निकल गए है इसमें से देखिए कितने सारे लच्छे निकले हैं अब इसे प्लेट में भी जमा सकते हैं, एक जैसा करके, कटोगी में चॉल रही हो, आप मैं आपको इसे निकाल के दिखाती हूँ, कैसा दिख रहा है, दिखें, कितना अच्छा बना है हमारा सोल पापड़ी, हमारा सुपब warto करके, कितना बना है हमारा आपको आपको हूँ, भापकोख रहा है यजया हूँ, कितना अच्ता है.